क्या आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया है? नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Nifty50 का चार्ट मैंने पंद्रह मिनट का ओपन किया हुआ है। मेरे पास काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं कमेंट सेक्शन में कि मैम आप कैसे लेवल्स ड्रॉ करते हैं, price action बेस पे आप कैसे ट्रेड्स लेते हैं, वो हमें बताइए। तो आज हम जो है जल्दी से देख लेते हैं कि price action बेस पे आप जो है कैसे अपनी ट्रेड्स ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आप लोगों के लिए जो है कुछ लेवल्स ड्रॉ किए हुए हैं। लेवल्स कैसे ड्रॉ करने हैं ये मैंने आपको पहले भी वीडियो में बता दिया है, लेकिन मैं आज आपको जो है फिर से आपको बता देती हूँ कि आपको लेवल्स कैसे ड्रॉ करने हैं। उससे पहले आप जो है ये इंडिकेटर्स देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे इंडिकेटर्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पे दिए हुए हैं। टोटल जो है यहाँ पे सात इंडिकेटर्स जो हैं इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। इन इंडिकेटर्स के ऊपर जो है मैंने आप लोगों के लिए अलग से एक वीडियो बना दी है। पहला जो है वो ई एम एज है, दोनों जो है मूविंग एवरेज जैसे कि आप लोगों को पता है, और दूसरा है पिवट पॉइंट, तीसरा है जो है ये है R S I, super trend, volume, yesterday, open, high, low and close. तो ये वाले जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको हर वीडियो में बताया है कि इंडिकेटर्स जो हैं वो कंफर्मेशन के लिए होते हैं, आप इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जो जो इंडिकेटर मैं कैसे कैसे यूज़ करती हूँ वो भी मैंने आपको जो है वीडियोज़ में बताया है। हर इंडिकेटर अलग अलग जगह पे यूज़ होता है। ये आप ट्रेंड लाइन देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से जो है मार्केट इसको टच करता आ रहा है। इसका मतलब यही हुआ कि जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है यहाँ पे बहुत ही अच्छे से काम कर रही है। तो मार्केट जो है वो अगर कल गैप अप ओपन होता है तो लेवल जो मैंने आपको बताया इसी के बीच में ही रहता है, तो फिर हमें जो है बहुत ही अच्छे मूव देखने को मिल सकती है। ऊपर जाएगा फिर नीचे जो सपोर्ट लेके अगर इसको ब्रेक करता है तो बहुत ही अच्छे मूव आएगी। और अगर मार्केट जो है वहीं पर ही ओपन होता है तो मार्केट जो मैंने आपको यहाँ पे ट्रायंगल बनाया हुआ है उसके बीच में किसी भी साइड ब्रेक करता है तो भी हमें जो है एक अच्छी मूव देखने को मिल सकती है। लेवल्स आप देख सकते हैं, मार्केट ने जो लेवल्स मैंने आपको बनाए हैं मार्केट कितने अच्छे से उनको फॉलो कर रहा है। काफ़ी बार सपोर्ट भी ले रहा है, रेजिस्टेंस भी ले रहा है उसी लेवल पे से। तो ऐसे ही आपको लेवल्स बनाने चाहिए। ये लेवल भी आप देख सकते हैं, मार्केट ने सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, ब्रेक किया तो कितने अच्छे से ब्रेक किया वॉल्यूम के साथ। ये देखिए फिर से मार्केट ने यहीं से ही सपोर्ट लेके ऊपर गया, यहाँ पे इसने उसी जो लेवल है उसके ऊपर क्लोजिंग दी, यहाँ पे भी उसी लेवल पे ही इसने जो है क्लोजिंग दी है। तो आपने देख लिया कि कितने अच्छे इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं। तो उम्मीद है कि ये जो क्विक वीडियो है वो आपको समझ आई होगी। और अगर अब भी आप लोगों के पास कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वैलिड क्वेश्चंस होंगे तो उनके आंसर्स आपको पक्का मिलेंगे। तो so thank you and please subscribe my channel.